हाय गाइस, कैसे हो? तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Xiao Yan पहली बार लिन डोंग और मू चेन से कैसे मिलता है। वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और जिनको अभी भी लगता है Btth का यूनिवर्स नहीं बनेगा तो यह देखो, द ग्रेट रूलर के एपिसोड 43 में Xiao Yan को क्लियरली दिखा दिया गया है। और इसी एपिसोड में यह बंदा जिसका नाम लू जियोटोंग है, यह मू चेन को बताता है कि कैसे Xiao Yan ने एक छोटी सी हेल्प के बदले पास्ट में पूरे लुओ क्लैन को बचाया था, जिससे यह पूरी तरह कंफर्म हो जाता है कि Btth का यूनिवर्स तो बनेगा। तो अब आप लोगों को भी यह कंफर्म हो गया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग से नॉवल एक्सप्लेनेशन को। स्टोरी की शुरुआत होती है, Btth का एंड हो चुका होता है और हम देखते हैं कि Xiao Yan स्पेस को ब्रेक करके दाऊदी कॉन्टिनेंट से ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में जा रहा होता है। और मैं आप लोगों को यह बता दूं कि यह जो ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड है यह तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, लोअर, मिडिल और हाई, जिसमें दाओ दी कॉन्टिनेंट लोअर प्लेन में है और मार्शल यूनिवर्स भी लोअर प्लेन में है। जिसके बाद हम लोग लिन डोंग को देखते हैं, वह भी ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में जा रहा था, जहां सफर करते हुए लिन डोंग को एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल ऑरा महसूस होता है। और फिर जब लिन डोंग दूसरी तरफ देखता है तो दूसरी तरफ एक बंदा होता है जो ब्लैक कपड़ों में खड़ा था और फिर वह बंदा भी लिन डोंग की तरफ देख रहा था। लिन डोंग कहता है यह बंदा वाकई में बहुत खतरनाक है और वो दोनों एक दूसरे को देखकर स्माइल करने लगते हैं और स्पेस को ब्रेक करके ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में अलग-अलग जगहों पर टेलीपोर्ट हो जाते हैं। और फिर सीन शिफ्ट करके हमें मू चेन को दिखाया जाता है, जिसने एक कंपटीशन में हिस्सा लिया था और वह उसे जीत भी जाता है। लेकिन तभी वहां पर अचानक से एक फ्यूड क्लैन का बंदा आ जाता है। यहाँ आप लोग फ्यूड क्लैन को हुन क्लैन का डुप्लीकेट वर्जन बोल सकते हो। फिलहाल के लिए जो बंदा यहाँ पर आया था वह हेवन फॉर्मिंग रियलम पर होता है, जो कि एक डोई डी से काफी ज्यादा स्ट्रांग होता है। और लेकिन इस लेवल के अंदर भी तीन लेवल और आते हैं, जो कि मिडिल, लो और हाई है, जिसमें से हाई वाले लेवल को अब तक Xiao Yan और लिन डोंग के अलावा और कोई अचीव नहीं कर पाया है। इस टाइम पर यह दोनों पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पावरफुल लोग हैं, जहां Xiao Yan के पास एंडलेस फायर टेरिटरी है और लिन डोंग के पास मार्शल रियलम है। Xiao Yan को फ्लेम एम्परर के नाम से पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में जाना जाता है और लिन डोंग को मार्शल एंसेस्टर के नाम से जाना जाता है। इसके बाद हमें कंपटीशन हॉल का सीन दिखाया जाता है, जहां वह बंदा कहता है यह मू चेन बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड है, इसीलिए आज मैं इसे मार दूंगा ताकि यह फ्यूचर में मेरे लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। और इस बंदे की मू चेन से कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स भी होती हैं। और वहीं पर हम लोग देखते हैं Xiao Yan और लिन डोंग की बेटी है, जो अभी के लिए मू चेन की फ्रेंड बन गई होती है और उसके साथ फाइट के लिए तैयार होती है। यहाँ पर Xiao Yan की बेटी जो का पावर अभी के लिए मू चेन से ज्यादा था, लेकिन वह जो बंदा था वह उन सबसे ज्यादा पावरफुल था, जो कि इस कॉन्टिनेंट में पावर लेवल में दूसरे नंबर पर था। और वो बंदा अपनी एक सेकंड में ही उन सभी को हरा देता है। फिर वह Xiao Yan की बेटी पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है, लेकिन तभी पूरा आसमान काला हो जाता है, वहां का पूरा स्पेस कांपने लगता है और एक जगह से क्रैक हो जाता है और उसके अंदर से एक हैवी स्वॉर्ड निकल के बाहर आता है और Xiao Yan की बेटी के सामने आकर गिर जाता है। और वो जो अटैक होता है जो उस बंदे ने करा था वो हैवी स्वॉर्ड पे लगता है और फिर वहां पर एक आवाज आती है जो कहता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मेरी बेटी को हाथ लगाने की कोशिश की। और जैसे ही सभी ये लोग ये आवाज सुनते हैं उन सब की डर के हवा टाइट हो जाती है। और तभी आसमान में एक बंदा अपीयर होता है जिसके शरीर के चारों तरफ फ्लेम्स लगी हुई थी, जो कि और कोई नहीं बल्कि Xiao Yan होता है। और इस टाइम तक Xiao Yan की जो पावर होती है ना, वह एक डुओ डी से काफी ज्यादा पावरफुल होती है, जिसे देख लिन डोंग की बेटी काफी खुश हो जाती है और कहती है, अच्छा तो यह जियाओ जियाओ के फादर हैं। तो जियाओ जियाओ कहती है, नहीं यह बहुत बुरे फादर हैं, ये हमेशा तभी आते हैं जब मैं बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल मोमेंट में होती हूँ, कि मैं बहुत ही ज्यादा जरूरी कामों में फंसा हुआ था, इस वजह से मुझे यहाँ पे आने में टाइम लग गया। यह सुनकर जियाओ जियाओ अपना मुंह उधर घुमा लेती है, जिस पर Xiao Yan उसके सिर पर अपना हाथ रखते हुए सबको थैंक यू बोलता है उसकी बेटी की जान बचाने के लिए, और अपनी बेटी को अपने गले से लगा लेता है। फिर Xiao Yan कहता है, सभी लोग शांति से खड़े हो जाओ और शो का मजा लो। जिस पर उसकी बेटी बोलती है, ओल्ड मैन तुम इस फाइट को हारना मत। तो Xiao Yan मुस्कुराने लगता है और फिर उस बंदे के पास जाता है और पूछता है, तुम्हारा तुम्हारे क्लैन के पावर लेवल में कौन सा रैंक है? तो वह बंदा काफी चौड़ में बोलता है, मैं अपनी क्लाइंट में फर्स्ट रैंक का सबसे पावरफुल बंदा हूँ। और कहता है, क्यों क्या हुआ, तुम्हें मुझसे डर लग रहा है क्या? तो Xiao Yan कहता है, नहीं नहीं, मैं तो बस गिनती भूल गया था कि अभी तक मैंने तुम्हारे क्लैन के कितने लोगों को मारा है। इस पर वह दूसरा बंदा बोलता है, अच्छा तो तुम वही हो, और फिर अपना सबसे ज्यादा पावरफुल अटैक Xiao Yan पर करता है। तो Xiao Yan उसकी बेइज्जती करते हुए अपना सबसे कमजोर वाला एंग्री बुद्धा लोटस बाहर निकालता है और उससे उस बंदे पर अटैक कर देता है। और फिर जब उन दोनों का अटैक आपस में टकराता है तो वहां पर एक बहुत बड़ा एनर्जी का ब्लास्ट होता है। फिर हम लोग उस बंदे को देखते हैं जिसकी बहुत ज्यादा बुरी हालत हो गई थी, और वह बंदा कहता है कि यह कैसे हो सकता है, मैं यहाँ पर सेकंड नंबर पर सबसे ज्यादा पावरफुल हूँ। फिर वो बंदा कहता है, मैं मानता हूँ कि तुम हेवन फॉर्मिंग रियलम के हाई लेवल पर हो, लेकिन मैं भी मिडिल स्टेज पर हूँ, आखिर पावर का इतना बड़ा डिफरेंस कैसे हो सकता है?
इसके बाद वह बंदा काफी तेजी से लिन डोंग की बेटी की ओर बढ़ने लगता है। तो Xiao Yan की बेटी बोलती है, फादर आप उसे यहाँ से जाने मत देना। जिस पर Xiao Yan कहता है, ऐसा कोई सवाल नहीं पैदा होता कि वह यहाँ से बच के निकल जाएगा। सभी लोग यह देखकर शॉक हो जाते हैं कि आखिर Xiao Yan उस बंदे को रोक क्यों नहीं रहा है। और तभी हम लोग देखते हैं वह बंदा लिन डोंग की बेटी के काफी करीब पहुंच जाता है, लेकिन इससे पहले वह उसकी बेटी को कोई नुकसान पहुंचाता, एक बार फिर से आसमान क्रैक होता है और उसके अंदर से एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल हाथ बाहर निकल के उस बंदे को पकड़ लेता है। फिर वह दूसरा बंदा बोलता है, तुम्हारे अंदर काफी हिम्मत है, और उस बंदे को अपने हाथों से जोर से दबा के मार देता है। और लिन डोंग की बेटी अपने फादर को यहाँ पर देख काफी ज्यादा खुश हो जाती है और दौड़ के लिन डोंग को गले लगा लेती है। इसके बाद लिन डोंग मू चेन को thank you बोलते हुए कहता है, तुमने मेरी बेटी की जान बचाई, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। और तभी पीछे से एक आवाज आता है जो कहता है, ब्रदर लिन डोंग ने सही कहा, तुमने हमारी बेटी की जान बचाई, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। और जब लिन डोंग Xiao Yan को वहां देखता है तो वह काफी ज्यादा खुश हो जाता है और दोनों एक दूसरे को गले से लगा लेते हैं और बोलते हैं, काफी लंबा टाइम हो गया, हम दोनों एक दूसरे से मिले नहीं, और फिर जोर जोर से हंसने लगते हैं। इसके बाद सभी लोग काफी सारी बातें करते हैं। फिर Xiao Yan कहता है, अच्छा तो अब मेरे जाने का वक्त आ गया। तो जियाओ जियाओ भी जाने के लिए तैयार हो जाती है, जिस पर लिन डोंग भी कहता है, अच्छा तो मैं भी चलता हूँ। फिर Xiao Yan कहता है, तुमने मेरी बेटी की फाइट में काफी ज्यादा मदद की और अगर मैं खाली हाथ यहाँ से चला जाता हूँ तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। और फिर जियाओ अपनी फ्लेम का एक क्लस्टर मू चेन को दे देता है और कहता है, तुम्हें जब भी मेरी मदद की जरूरत पड़े बस इस क्लस्टर को डिस्ट्रॉय कर देना और मैं तुम्हारी मदद के लिए तुरंत आ जाऊंगा। जिस पर लिन डोंग भी अपना एक तालिस्मान मू चेन को दे देता है और कहता है, जब भी तुम्हें मेरी मदद की जरूरत पड़े बस इस तालिस्मान को डिस्ट्रॉय कर देना और मैं भी तुम्हारी मदद के लिए तुरंत आ जाऊंगा। यहाँ पर तो मू चेन की लॉटरी लग गई थी, क्योंकि मू चेन को यहाँ पर द ग्रेट रूलर के दो सबसे ज्यादा ताकतवर बंदों का सपोर्ट मिल गया था। इसके बाद मू चेन उन दोनों को थैंक यू बोलता है और फिर वह दोनों वहां स्पेस को क्रैक करके वहां से निकल जाते हैं। और इसी के साथ यह नॉवल एक्सप्लेनेशन वीडियो यहीं पर एंड होता है। लेकिन रुको, अभी जाना नहीं, कुछ जरूरी बात है। कल शाम को मैंने चैनल पर एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था जिसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। तो ज्यादातर लोगों ने इस वीडियो के लिए डिमांड किया था, जिसे मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन चिंता मत करो, बाकी सभी जो टॉपिक्स मैंने मेंशन किया था वह सभी आने वाले हैं। अगर आपको तांग सेन वर्सेस युहाओ की फाइट की नॉवल एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आपको इस वीडियो पर 500 लाइक्स कंप्लीट करने होंगे। और सोल लैंड 2 का नॉवल एक्सप्लेनेशन वीडियो मैं आप लोगों के लिए हर संडे को अपलोड करूंगी। और बात रही न्यू डोंग हुआ की, तो 30 मई को एक बहुत ही बढ़िया डोंगहुआ सीरीज रिलीज होने वाली है। इसका एनिमेशन ग्राफिक्स मुझे सब एकदम टॉप नोच लगा। आप लोग इसका ट्रेलर यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हो। इसका नाम ड्रैगन प्रिंस युवान है और मैं इसे आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करने के बारे में सोच रही हूँ। आप लोगों को क्या लगता है, मुझे एक्सप्लेन करना चाहिए? comment में बताओ। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।